Hi guys, welcome back to my channel. I am Dr. Roshni and also a mom to two year old sweet little daughter. So guys, आज मैं आपको बताऊंगी कि Montessori मेथड से आप अपने बच्चे को प्राइमरी कलर्स कब और कैसे सिखा सकते हो। इसके लिए आज मैं एक मटेरियल यूज़ करने वाली हूँ। ये है कलर बॉक्स नंबर वन। ये ट्रेडिशनल Montessori सेंसोरियल मटेरियल है और ये Montessori क्लासरूम्स में यूज़ किया जाता है। टीचर्स इसे यूज़ करते हैं। जब आप घर पे Montessori प्रैक्टिस कर रहे हो, अपने बच्चे को होम स्कूलिंग कर रहे हो और आप इस तरह के मटेरियल्स को यूज़ करते हो, तो हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इसको एग्जैक्टली किस मैनर में हमें बच्चे को इंट्रोड्यूस करना है। बिकॉज़ Montessori मटेरियल्स जो होते हैं उसको प्रेजेंट करने का एक तरीका होता है, कुछ बातें होती है जो हमें ध्यान रखनी होती है। सो, आज इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाली हूँ कि प्राइमरी कलर्स को किस तरह से इंट्रोड्यूस किया जाता है और इसको कैसे आपको यूज़ करना है। So Montessori home setup and learning की सीरीज़ में आज मैं आपको इस मटेरियल के बारे में पूरी जानकारी देने वाली हूँ और इसके अलावा टोटल कितने कलर बॉक्सेस होते हैं जिसे आप अपने बच्चे को कलर सिखा सकते हो। सो, ऐसे टोटल तीन बॉक्सेस आते हैं, colour box one, two and three. आज मैं आपको कलर बॉक्स वन पर पूरी जानकारी देने वाली हूँ। ये जो बॉक्स है इसमें इस तरह के वुडन टैबलेट्स दिए गए हैं, मैं आपको निकाल के बताती हूँ। और इसमें प्राइमरी कलर्स है, टोटल छः टैबलेट्स है। ये रेड है। सो, इसको इस तरह से एज से हमें पकड़ना है, तो आपको जब आप मॉडल करके दिखाओ तब आपको भी ऐसे पकड़ना है और आपको बच्चों को भी यही सिखाना है कि इसी तरह से इस मटेरियल को हैंडल करना है। जब धीरे धीरे फिर बच्चे अपनी क्यूरियोसिटी से पूछेंगे आपको कि ऐसे क्यों पकड़ना है, तो फिर आप बताना कि यहाँ से पकड़ेंगे तो ये कलर्स डर्टी हो जाएंगे, आप ऐसे करके उनको सिखा सकते हो। सो, ऐसे आपको पकड़ना है इस मटेरियल को। और ऐसे टोटल तीन टैबलेट्स, तीन कलर्स है और टोटल छः टैबलेट्स है। पैर में आते हैं, ये रेड है, देन येलो एंड लास्ट जो है वो है ब्लू। सो, इस तरह के टोटल छः टैबलेट्स आते हैं। कलर बॉक्स टू जो होता है उसमें सेकेंडरी कलर्स आते हैं और उसकी टोटल इलेवन पेयर्स होती है। सो टोटल twenty two tablets colour के इस तरह के वुडन आते हैं। सो स्टेप बाय स्टेप हमें बच्चों को सिखाना है। पहले कलर बॉक्स वन को मास्टर करवाना है, देन कलर बॉक्स टू, उसमें कलर बॉक्स टू जो है उसमें प्राइमरी कलर्स भी इंक्लूडेड होते हैं और लास्ट जो बॉक्स है उसमें ग्रेडेशन uh, सिखाया जाता है। सो वन एंड टू ये जो बॉक्स है उसमें कलर रिकग्निशन सिखाया जाता है और लास्ट वाला जो बॉक्स है उसमें एक पर्टिकुलर कलर के बहुत सारे शेड्स दिए गए होते हैं। सो, जैसे कि रेड है तो डार्क रेड टू लाइट ऐसे शेड्स बच्चे को ये जो शेड्स है उसका डिस्क्रिमिनेशन करना किस तरह से करना है वो सिखाया जाता है। वो तो बहुत ही ब्यूटीफुल बॉक्स है बहुत अच्छा मटेरियल है और ये सब कुल मिला के there are so many ways बच्चे इसको यूज़ कर सकते हो और अदर खेल सकते हैं बिकॉज़ ये अल्टीमेटली ओपन एंडेड टॉय है। सो, आज हम इसी पर फोकस करेंगे। तो चलिए अब मैं आपको डेमो दे के बताती हूँ कि किस तरह से आप इसको यूज़ करेंगे।
Opening a mat.
Okay okay, तो अब आपको सबसे पहले अपनी Montessori वर्क स्पेस डिसाइड करनी है। शुरुआत में जब मेरी बेटी एक डेढ़ साल की थी तब तक हम फ्लोर पे Montessori जो वर्क मैट होती है उसे बिछाकर सभी एक्टिविटीज़ को करते थे। उसके बाद धीरे धीरे उसने टेबल्स और चेयर जो उसकी चाइल्ड साइज़ हमारे जो मैंने Montessori स्पेस जो हमारे लिविंग रूम में क्रिएट किया है उसमें चाइल्ड साइज़ टेबल और चेयर है तो अभी वो सभी एक्टिविटी उसी पर करती है। तो सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि आपको ये एक्टिविटी कहाँ पे करनी है। आप एक बार डिसाइड कर लो, उसके बाद आपको एक वर्किंग मैट यूज़ करना है और उस मैट को आपको उसको अनरोल और रोल करना भी बच्चे को सिखाना है। वो आप सेपरेटली अलग अलग एक्टिविटीज़ में एवरी डे अपॉर्चुनिटीज़ लेके सिखा सकते हो। तो सबसे पहले आप उनके सामने मैट को अनरोल करोगे और सब पहले आपका टर्न है, आपको पहले मॉडल करके बताना है और बच्चे को आपके सामने बिठाना है और आपको सिंपली उनको ऑब्ज़र्व करते रहने देना है because they are super curious. और जब कोई नया मटेरियल बच्चे देखते हैं तो वो पेशेंटली देखेंगे कि आप इसको क्या करते हो, किस तरह से आप इसको यूज़ करते हो। तो बॉक्स अपने सामने रखिए और वन बाय वन आप टैबलेट्स को निकालिए और जैसे मैंने पहले बताया कि इस तरह से एज से आपको इस मटेरियल को पकड़ना है। इस सभी टैबलेट्स को आप पहले रैंडमली टेबल पे बिछा दें एंड देन इसको वर्टिकली इस तरह से बच्चे के सामने पहले आप कोई भी रख सकते हो, रेड, ब्लू एंड येलो, इसमें कोई ऑर्डर नहीं है, पर वन बाय वन आपको पहले ये टैबलेट्स रखने हैं और उसके बाद तब जब आप रखो ये टैबलेट तब आपको बोलना है कि दिस इज़ ब्लू, फिर this is red, this is yellow, ये आप बोल सकते हो। बाकी आपको पूरी जो भी आप उनको बता रहे हो उसमें कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं देनी है बिकॉज़ ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट मैनर है Montessori में कि जब भी आप अपने बच्चे को कोई भी मटेरियल्स एक्सप्लेन कर रहे हो या लाइक शो कर रहे हो तो फिर आपको ज़्यादा बातें नहीं करनी, उनको देखने दो, उनको वो सभी प्रोसेस करने दो। बिकॉज़ आप जब बिकॉज़ ये जो है ना, ये टोडलर ईयर्स है जो ये सेंसिटिव पीरियड फॉर लैंग्वेज होता है, तो फिर अगर आप बातें करोगे, इसका मैं आपको साइंटिफिक रीज़न दे रही हूँ, अगर आप उनको बात करके बताओगे तो फिर क्या होगा कि वो आपकी लिप्स पर ऑब्जर्व करेंगे और फिर वो वो सीखने में चले जाएंगे आप बात कैसे करते हो, आप बोलते कैसे हो और क्या बोलते हो, ये सब वो लैंग्वेज लर्निंग में उनका ध्यान चला जाएगा। ये रीज़न है कि जब भी भी हम मटेरियल्स को उनको दिखाते हैं, उनको इंट्रोड्यूस करते हैं, तो हम बहुत कम बात करते हैं। पर जैसे कि हमें प्राइमरी कलर सिखाना है तो आप ये कह सकते हो कि this is blue, this is red. तो इस तरह से सबसे पहले आपको एक एक टैबलेट रख देना है और उनको बताने के बाद आपको फिर उसी के एग्जैक्ट बाजू में कोरस्पॉन्डिंग उसके बाजू में जो उनका पैर है वो उसको रख देना है। सो so, ये हो गया कंप्लीट डेमो, आपको ये इतना ही करना है। फिर स्टेप नंबर टू, आपको अपने बच्चे से पूछना है रिस्पेक्टफुली कि जो भी आप लैंग्वेज में बात करते हो घर में अपने बच्चे से, would you like to try. तो ये क्या है कि ये है रिस्पेक्ट वाला पॉइंट कि हमें कोई भी चीज़ बच्चे पर थोपनी नहीं है। आपने अभी डिसाइड किया कि आपको ये मटेरियल उनको सिखाना है तो बच्चे को सीखना ही है, ऐसा नहीं होता, हमें उनका इंटरेस्ट भी देखना है। और रही बात एज रेंज की, जो मैं अभी आपको कहना भूल गई, देखिए ये मटेरियल मोस्टली montessori मटेरियल्स जो होते हैं उसमें ऐसे तो कोई एज रेंज नहीं दी जाती, और जो क्लासरूम होते हैं उसमें भी वो मिक्स एज ग्रुप के बच्चे बैठते हैं। बट इसके लिए गाइडलाइंस कुछ बुक्स में दी है कि ढाई से तीन साल के जो बच्चे होते हैं उनको ये फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस करते हैं। अब इसका भी एक लॉजिकल रीज़न है कि दो ढाई साल तक तो बच्चे घर पे ही होते हैं, तो फिर जब वो क्लासरूम में जाएंगे तो फिर उनका करिकुलम जो है वो वहीं से स्टार्ट होगा। पर आ, मैंने आ, मेरी बेटी दो साल के अंदर थी, लाइक वो नाइनटीन ट्वेंटी मंथ्स की थी तब मैंने ये इंट्रोड्यूस किया था और तब सही था। तो ये एक दूसरा पॉइंट भी है कि जब क्लासरूम होता है वो क्लासरूम होता है, आपका घर क्लासरूम नहीं है, आपको थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी होती है। ऑब्जर्वेशंस आर वेरी इंपॉर्टेंट. आपको ऑब्जर्व करना है कि आपका बच्चा कब रेडी है। आपको अब अभी लगे कि अभी उनमें ये इंटरेस्ट नहीं है, colours में वो इंटरेस्ट नहीं दिखाते, उनको शायद ब्लॉक्स में इंटरेस्ट है, बिल्डिंग ब्लॉक्स में इंटरेस्ट है, शायद वो अपनी रनिंग स्किल्स को मास्टर करने में, तो शायद उनको शेल्फ एक्टिविटीज़ में भी इंटरेस्ट नहीं है। आपको उनके इंटरेस्ट को फॉलो करना है। सो वहाँ पे आता है फॉलो द चाइल्ड. सो आपको step number two, coming back to the point कि आपको उनको पूछना है, would you like to try. So immediately, like mostly तो ऐसा ही होता है because they are naturally very very curious. So अगर वो बोले कि yes I want to try, तो उनको ट्राई करने देना है। और अब आपको सिंपली नाउ आपका पैसिव रोल है और आपका बच्चा, जब आपका बच्चा इसे चाहे यहाँ से भी पकड़े, you don't want to interfere, उनको करने दो। आपके पास बहुत अपॉर्चुनिटीज़ आने वाली है, आप उनको ग्रेजुअली सिखाओगे। पहली ही बार में उनको ये ज़रूरी नहीं है कि आप पूरा प्रिसाइज मैनर में कोई भी मटेरियल उनको यूज़ करना सिखाओ। तो उनको फिर ये रखने देना है और उनको सिंपली इंपॉर्टेंट क्या है, मैचिंग जो पेयर करना है, विजुअल डिस्क्रिमिनेशन करना है, पहचानना है कि इसको बाजू में रखना है, कॉन्सेप्ट जो है कलर का, Primary Colors की ये जो तीन कलर होते हैं, कलर रिकग्निशन, ये इंपॉर्टेंट है। सो, ये उनको फिर रखने देना है। सो, जब आपका बच्चा ये रख दे उसके बाद सिंपली uh, आपको उनको कहना है कि would you like to put it back, because ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। कोई भी एक्टिविटी ख़त्म होने के बाद ये बच्चे की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जब वो बड़े होते हैं, लाइक अभी मेरी जो डॉटर है वो अभी शेल्फ ट्रेज यूज़ करती है, यूज़ करने के बाद उस एक्टिविटी को खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके उसे वापस शेल्फ पे रखना है, ये बच्चे का काम है, ये आपका काम नहीं है। और हमें धीरे धीरे, बच्चे पौधे की तरह होते हैं, एक ही बार में नहीं पर धीरे धीरे आप उनको बहुत अच्छे से ट्रेन कर सकते हो। सो, अगर आप बहुत सिंसियरली Montessori पेरेंटिंग करना चाहते हो तो धीरे धीरे विथ पेशेंस आप ये सभी प्रिंसिपल्स को फॉलो करने की प्रैक्टिस कर दो। तो आपको बच्चे को बोलना है, सिखाना है कि would you like to put it back, या फिर आप जो भी लैंग्वेज में बात करें। हम, मैं जनरली उसके साथ इंग्लिश में बात करती हूँ because हम दोनों ही कंफर्टेबल है इस लैंग्वेज से। आप अपनी नेटिव लैंग्वेज को फर्स्ट प्रेफरेंस दे सकते हो। सो, फिर वो बच्चा उसे रख देगा। तो यहाँ पे हमारी एक्टिविटी ख़त्म होती है। You want to try? Okay. Can you match red with red? Can you show me red?
Red.
Can you show me yellow?
Yellow.
Can you show me blue?
Blue. Finish.
You say blue.
Blue.
Can you say yellow?
Yellow.
Can you say red?
Red.
Demo भी दे दिया और उनकी वोकेबलरी पर भी काम कर दिया। हमने उनको बोलना भी सिखा दिया कि रेड, येलो एंड ब्लू, ये आप इवेंचुअली करोगे धीरे धीरे करके। सो, ये मटेरियल आप काफ़ी लंबे टाइम तक यूज़ करने वाले हो before you introduce, like before you shift to the colour box number two. So ये दोनों एक्टिविटी हो जाने के बाद एक तीसरी चीज़ है जो आप ट्राई कर सकते हो, उनके साथ इंटरेक्ट करके उनको सिखा सकते हो। आपको ये सभी टैबलेट्स को टेबल पे बिछा देने हैं और आपको उनको पॉइंट करना सिखाना है। जैसे हम रीड करते हैं तो हम चाहते हैं कि बच्चे पॉइंट करें, तब हम कैसे उनको ये सिखाते हैं, because ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कोग्निटिव माइलस्टोन है और ये बच्चे आ, सीख लेते हैं। दो साल के बच्चे आराम से सभी चीज़ें पॉइंट करते हैं। सो आपको उनको बताना है can you point at red, can you point at yellow, और दूसरा क्वेश्चन है कि can you put red back into the box. So ये सारे क्वेश्चंस है कि आप उनको इंटरेक्ट करके उनको ये सब चीज़ें छोटी छोटी है बट बहुत इंपॉर्टेंट है, सो ये सब सिखा सकते हो। तो चलिए अब इसका डेमो देखते हैं। Can you show me red?
Red.
Can you show me yellow?
Yellow.
Can you show me blue?
Blue.
और वे में भी हम इस मटेरियल को यूज़ करते हैं, वो भी मैं आपको बताती हूँ। हम क्या करते हैं कि ये जो तीनों टैबलेट्स है, इसी के साथ मैं उसको एक बोल में कुछ चीट्स देती हूँ या फिर कोई ऑब्जेक्ट्स देती हूँ जिसमें मिक्स कलर है, रेड, ब्लू एंड येलो, और उनको सॉर्टिंग, कलर सॉर्टिंग सिखाती हूँ। सो ये आप ग्राफिंग हम उनको सिखा सकते हो। आपको सिंपली ये तीनों एक पेपर पे या फिर टेबल पे ही रखना है और उनको फिर ये भी डेमो करके दिखाना है कि रेड जो है उसकी लाइन में आपको सारे ही रेड ऑब्जेक्ट्स को रखना है, फिर येलो रखना है एंड ब्लू। ये सॉर्टिंग बच्चे बहुत एंजॉय करते हैं। सो इस टैबलेट्स को यूज़ करके हम प्राइमरी कलर सॉर्टिंग भी प्रैक्टिस करते हैं और इसी के साथ धीरे धीरे आप सेकेंडरी कलर्स जब आप बच्चे को इंट्रोड्यूस करते हैं तब और भी उनके जो दूसरे खिलौने होते हैं, दूसरे कुछ छोटे छोटे पार्ट्स या फिर आपकी हाउस होल्ड थिंग्स जो होती है जिसमें ये कलर्स अवेलेबल है, वो आप उनको बोल में दे सकते हो। उसी के साथ जैसे कि आप इरेजर्स यूज़ करते हो या फिर आप कोई पेंसिल या क्रेयॉन्स यूज़ कर सकते हो, तो बहुत अलग अलग मटेरियल आप रख सकते हो, तो वो सभी की वोकेबलरी सिखाने का भी आपके पास एक चांस आ जाता है और खेल खेल में ही बच्चे बहुत कुछ सीख जाते हैं। सो ये टोटल तीन तरीके हैं जिसको मैं पर्सनली यूज़ करती हूँ और मैंने आपके साथ ये सभी इसलिए शेयर किया बिकॉज़ क्लासरूम का एटमॉस्फेयर अलग है, होम स्कूलिंग जब हम पेरेंट्स घर पे पढ़ाते हैं वो पूरा एक अलग एटमॉस्फेयर होता है। हाँ, हमें montessori प्रिंसिपल्स को फॉलो ज़रूर करना है, बट थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी होती है, थोड़ा इनोवेशन, थोड़ी क्रिएटिविटी आप यूज़ कर सकते हो। सो, ये पूरी ही आ, सारी जो जानकारी थी इसको यूज़ करके आप अपने बच्चे को प्राइमरी कलर्स और उसके साथ साथ लैंग्वेज, वोकेबुलरी एंड सॉर्टिंग ये सभी चीज़ें सिखा सकते हो। सो, लास्ट में मैं आपको बताती हूँ कि इस मटेरियल को यूज़ करने से आपके बच्चे को कितने फ़ायदे मिल सकते हैं। छोटी छोटी चीज़ें हैं बट ये रूट लेवल का लर्निंग है और वो मैं आपको वन बाय वन बताती हूँ। देखिए, सबसे पहले जब आप डेमो कर रहे हो तो आपने मैट को अनरोल किया, सभी टैबलेट्स को निकाला और उनको ये सभी प्रेजेंट किया। इस प्रोसेस में आपका बच्चा शांति से आपको बैठ के देख रहा है, तो आप उनको पेशेंस सिखा सकते हो। नंबर टू, आप उनको सेंस ऑफ ऑर्डर सिखा सकते हो। जब आप मैट को अनरोल कर रहे हो तो ये सब चीज़ें बच्चे में हैबिट फॉर्म होती है, उनको अपनी चीज़ों को केयर करना आता है। ये मटेरियल को यूज़ करने के बाद जब आप उनको ये सिखाते हो कि इसको वापस भी रखना है, तो ये उनकी एनवायरनमेंट, उनकी चीज़ों की केयर करना किस तरह से करनी है और क्यों करनी है, वो सब आपको उनको रूट लेवल पे डेढ़ दो साल के बच्चे अगर ये सब चीज़ें सीख ले तो पूरे ही चाइल्डहुड में तीन साल का बच्चा अगर उनको पहले से प्रैक्टिस है तो इसका फ़ायदा क्या मिलेगा आपको? शायद जब वो स्कूल में जाएंगे तो अपनी बच-, अपनी जो बुक्स है, अपनी जो चीज़ें हैं, एसेसरीज़ है, उसका ख्याल रखेंगे। क्यों? बिकॉज़ उनको इसकी वैल्यू आपने बहुत छोटी उम्र से सिखा दी है। आपने कोई ड्रिलिंग नहीं करनी है। हमारा गोल एज अ पेरेंट ये नहीं है कि दो साल के बच्चे को पाँच साल के बच्चे की बेसिक स्किल्स जो होती है वो सब उनको ड्रिलिंग कर करके सिखा दे। नो, बट एक यू नो मैं अभी बहुत ब्रेन पर रिसर्च कर रही हूँ और every day I come across beautiful information कि बच्चों का जो दिमाग होता है, इतने जो छोटे, स्पेशली एक से तीन साल के बच्चे होते हैं, उनके पास बहुत पावर्स होते हैं। वो इतना कैपेबल ब्रेन होता है, इतना क्यूरियस ब्रेन होता है। ये आपके ऊपर है कि आप छोटी-छोटी छोटी-छोटी चीज़ें आप, आपको सिर्फ अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढनी है और वहाँ पे आप अगर उनमें ये डाल दोगे ना तो वो आगे जाके बहुत अच्छा आपको रिस्पॉन्स उसका मिलने वाला है। सो, ये सभी चीज़ें आप ध्यान रख सकते हो और जो भी आपको सिखाना है एक पूरी नोट डाउन कर लीजिए कि आप चाहते हो कि आप, आप आपका बच्चा तीन साल की उम्र में अपनी चीज़ों की ध्यान रखना सीखे, दो साल पर आप ये प्रैक्टिस करवाना स्टार्ट कर दो। बिकॉज बच्चे फिर आपको तब क्या होगा कि आपने कभी भी ये मॉडल नहीं किया है, उनको पता नहीं है, तो बोल बोल के या चिल्ला के या फिर उनको डांट के ये सब चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए। बेटर है कि उसकी उनको हैबिट ही हो जाए और उन, उन वो यूज़ टू ही हो जाए। इसी वे में ही हमें पढ़ना है और इसी वे में हमें टॉयज़ और ये मटेरियल्स को यूज़ करना है। सो सेंस ऑफ ऑर्डर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट uh, है कि विजुअल डिस्क्रिमिनेशन आप उनको सिखा सकते हो, सॉर्टिंग आप उनको सिखा सकते हो। सो, uh, ये मैंने जैसे पहले भी बताया आपको कि रेड, ब्लू एंड येलो, ये तीन कलर्स के बीच में क्या डिफरेंस है वो उनको जानना है। सो, ये भी आप उनको सिखा सकते हो। लास्ट में आप उनको सिखा सकते हो कि montessori मटेरियल या टॉय को हैंडल कैसे करना है। इस पर्टिकुलर मटेरियल में आपको एज से पकड़ना है, ये सिखाना है। So it was all about teaching primary colors at home using color box number 1. मैं ऑलरेडी अपनी चैनल पे Montessori at home series कर रही हूँ और उसमें मैंने आगे बहुत सारे वीडियोस किए हैं जिसमें बेसिक लेवल से मैं आपको गाइड कर रही हूँ कि कैसे आप Montessori at home स्टार्ट कर सकते हो, इम्प्लीमेंट कर सकते हो और बेसिक लेवल से लाइक शेल्फ कैसे प्रिपेयर कर सकते हो और ये पूरी सिस्टम है क्या। चाहे आपके बच्चे आगे जाके ट्रेडिशनल स्कूलिंग लेने वाले हैं, बट इस छोटी उम्र में अर्ली एजुकेशन अगर आप इंटरेस्टेड हो कि आप montessori पेरेंटिंग करना चाहते हो तो आप मेरे चैनल को फॉलो कर सकते हो। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए। अपनी कोई भी क्वेरीज या फिर आपके जो भी एक्सपीरियंसेस है वो मेरे साथ शेयर कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो और डेली अपडेट्स के लिए मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए। सो अभी के लिए सिर्फ इतना ही। I will see you next time.